शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा महिर्बान नहायत रहम बाला है। जून पंदरा से जून अथारा, लॉंडन से काराची, विया आबुड़ाबी एतिहार एर्वेस पर तबदील करने से पहले। ये तजवेश दी जाती है कि इशूड टिकेट का कूपॉन स्टेटस चेक करें। इसके लिए TWD ट्रांजाक्शन का इस्तिमाल करें। स्लैश के लगाने के बाद, लाइन की शनाक्ट के लिए लेटर L लिखें, फिर PNR से FA एलेमेंट के लिए नमबर दुस लिखें और एंटर प्रेस करें। कूपॉन्स एक और दो का स्टेटस F है जो के फ्लोन, जिसका मतलब है के ये इस्तिमाल हो चुकी है। जबके कूपॉन्स तीन और चार का स्टेटस O है जो के ओपन, जिसका मतलब है के ये अभी तक इस्तिमाल नहीं हुई है। Taxes Panel को डिस्प्ले करने के लिए TWD Transaction का इस्तिमाल करें Slash लगाने के बाद फिर Tax लिखें ताके Tax शनक्त हो सके और Enterprise करें Taxes का Breakdown इस तरह है Tax No. 1 5,000 RG Tax Tax No. 2 2,000 SP Tax Tax No. 3 2,800 YD Tax Tax No. 4 6,072 F6 Tax Tax No. 5 707 ZR Tax Tax No. 6 31,000 252 GB Tax Tax No. 7 70,300 UB Tax जारी करदा Fair Basis के Penalty Rules को चेक करने के लिए पहले Fair Quote डिस्प्ले करें इसके लिए FQD Transaction का इस्तिमाल करें फिर KHI कराची का 3-letter code origin के लिए और LON London का 3-letter code destination के लिए टाइप करें फिर Slash लगाने के बाद Letter A Airline को शनाक्त करने के लिए और EY Aetihad Airways का 2-letter code टाइप करें और Slash लगाने के बाद फिर Letter C Booking Class को शनाक्त करने के लिए और U Booked Class of Service को शनाक्त करने के लिए टाइप करें और Slash लगाने के बाद Letter D और फिर चार जून दो हजार चुबीस जो आउटबाउंड जर्नी की डेट है, स्लैश लगाने के बाद, लेटर आर और कॉमा सिंबल जो रिक्वेस्ट टाइप को शनाक्त करने के लिए, शार जून दो हसा शौबीस, जो टिकेट इशू करने की डेट है और एंटर प्रेस करे अब फैर रूल्स चेक करने के लिए, FQN ट्रांजाक्शन का इस्तिमाल करें, फिर नमबर एक, जो लाइन नमबर हमारी मतलूबा, इशूड फैर बेसिस का रेफरेंस है, इसके बाद अस्टरिस्क सिंबल, P, E, जो पेनल्टी रूल कैटेगोरी को शनाक्त करने के लिए, औ करनसी को US$, USD से, पाकिस्तानी रूपीज, P, K, R में तबदील करने के लिए, मुझुदा बैंक सेलिंग रेट के मुताबिक कैलकुलेट करना होगा, FQC ट्रांजाक्शन का इस्तिमाल करें, एक सो पचास, फिर USD करनसी का कोड, स्लैश के बाद P, K, R टाइप करें, जो पाकि 27125 पाकिस्तानी रूपीज के बराबर है, टिकेट दोबारा जारी करने की तारीक हब जून आत, दोहादजार चोबीज है, मतलूबा डेट को PNR में तबदील करने के लिए, हमें असल बुक की होई, U-Class में seats नहीं मिली, इसके बजाए, हमें higher L-Class में seats बुक करनी परी, और फिर गेर जरूरी itinerary segments cancel कर दिये, पुरानी टिकेट इशू की होई, TST को डिलीट करने के लिए, TTE transaction का इस्तेमल करें, slash type करें बात, all जो के सब TSTs records को शनाख्ट करने के लिए, और enter press करें, आपको TST deleted message मिलेगा, जो confirm करेगा के सब TSTs PNR से remove हो गए है, itinerary का fair calculate करने के लिए, FQP, fair quote pricing का इस्तेमाल करें, फिर KHI करची airport origin के तोर पर, slash लगाने के बाद, letter D जो date को शनाख्ट करने के लिए, 4 June, slash लगाने के बाद, letter A जो airline को शनाख्ट करने के लिए, EY एतिहाद airways के लिए, slash लगाने के बाद, letter C जो class को शनाख्ट करने के letter V जो booked की होई class of service को शनाख्ट करने के लिए, U, H, Abu Dhabi airport जो हमारा अगला destination बगार stopover के, slash लगाने के बाद, letter D जो date को शनाख्ट करने के लिए, 5 June, slash लगाने के बाद, letter A जो airline को शनाख्ट करने के लिए, EY एतिहाद airways के लिए, slash लगाने के बाद, letter C जो booking class को शनाख्ट क class of service को शनाख्ट करने के लिए, फिर LHR London Heathrow airport जो हमारा आखरी destination है, dash symbol जो stopover point को शनाख्ट करने के लिए, यहन तक हमारी outbound journey की itinerary है जो इस्तमाल हो चुकी है, slash लगाने के बाद, letter D जो date को शनाख्ट करने के लिए, अथारा जून, slash लगाने के बाद, letter A जो airline को शनाख्ट करने के लिए, फिर E, Y, एतिहद airways के लिए, slash लगाने के बाद, letter C जो booking class को शनाख्ट करने के लिए, letter L जो नाई booking class of service के लिए, फिर A, U, H, अबुदाबी airport जो हमार अगला destination बगायर stopover के, slash लगाने के बाद, letter D जो date को शनाख्ट करने के लिए, अथारा जून, slash लगाने क बाद, letter A जो airline को शनाख्ट करने के लिए, फिर E, Y, एतिहद airways के लिए, slash लगाने के बाद, letter C जो booking class को शनाख्ट करने के लिए, फिर letter L जो नाई booking class of service के लिए, आखिर मैं K, H, I, कराची airport जो हमारा आखरी destination है, slash लगाने के बाद, letter R और कमा symbol एक साथ, जो request type को शनाख्ट करने के लिए, चार जून दो हजजर 24 जो ticket issued करने की तारीक और साल है, और enter press करें, इस्तिमाल किया हुआ outbound सफर और नए inbound सफर का मजमुए का breakdown display करने के लिए, FQQ transaction का इस्तिमाल करें, इसके बाद, fair quote pricing number 1 के साथ enter press करें, fair और taxes की तफसीलात हासिल करने के बाद, नए safari ticket को दोबारा जारी करने के लिए, और TST को update करने के लिए, इसको copy और paste करें, past date pricing से fair calculate करने का तरीका, FXP transaction का इस्तिमाल करें, slash लगाना के बाद, letter S जो segment को शनाक्ट करने के लिए, 2-5, जो segment number 2-5, जिसमाई इस्तिमाल शुदा outbound का सफर, और नए inbound सफर का air segments हैं, फिर slash लगा करने के बाद, letter R और कमा सिंबल एक साथ, जो request type को शनाक्ट करने के लिए, चार्जून डू हजार चोबीज, जो ticket issued कराने की तारीक और साल है, और enterprise करें, नाया किराया पांच सो तीरसी यूएस डॉलर है, जोखे एक लाक, बास सथ हजार, चार साव सत्तर, पाकिस्तानी रोपे के बराबर है, जुजवी सफरी के इस्तिमाल की वाजह से, असली जारी किये गाय थिकेत के मुताबिक 278.672762, टू का बैंक सेलिंग रेट इस्तिमाल करते हुए, असानी के लिए जुजवी सफरी के इस्तिमाल करने के बाद, ओरिजिनल टिकेट के किराया को बैंक सेलिंग रेट के मुताबिक, जोके इश्यूड के वक्त था, दोबारा कैलकूलेट किया जाता है, जैबके नाय टैक्सिस और पैनल्टीस को रिश्यू डेट के बैंक के सेल और ये टोटल कलेक्टिबल अमाउंट स्टोर की होई प्राइस रेकर्ड टी एस्टी को देखने के लिए TQT ट्रान्जाक्शन का इस्तेमाल करें और एंटरप्रेस करें मतलूबा सेग्मेंट्स को TST रेकर्ड में अपडेट करने के लिए TQT transaction का इस्तेमाल करें स्लाश लगाने के बाद T2 जो TST record नंबर 2 को शनाक्ट करने के लिए स्लाश लगाने के बाद letter S segments को शनाक्ट करने के लिए फिर segments चार और पांच जो के लंडन से कराची विया अबुदाबी अधारा जून को है और एंटर प्रेस करें अगर आपको updated ओके, मैसेज मिलने तो confirm होता है कि TST कम्याबी के साथ अपडेट हो गया है हमारे मतलूबा itinerary segments के साथ PNR में एंशूर करें कि TST updated है नए मतलूबा segments के साथ स्टोर की होई TST से flag हताने के लिए TTF transaction का इस्तिमाल करें slash लगनाए के बाद फिर T2 का इस्तिमाल करें TST जो TST record नंबर 2 को शनाख्ट करने के लिए और एंटर प्रेस करें message TST flag removed जो confirm करता है कि TST अब इस्तिमाल के लिए तैयर है stored की होई price record TST को देखने के लिए TQT transaction का इस्तिमाल करें slash लगाने के बाद फिर T2 का इस्तिमाल करें जो TST record नंबर 2 को शनाख्ट करने के लिए और एंटर प्रेस करें इस TST में मोजूड air segments नाई टिकेट को रिशू करने का लिए आए है रिशू प्रोसेस को शुरू करने का लिए TTK slash E, X, C, H transaction का इस्तिमाल करें slash लगाने के बाद फिर T2 का इस्तिमाल करें जो TST record नंबर 2 को शनाख्ट करने के लिए और एंटर प्रेस करें पहले वाला F जो फर्स्ट इशू फेर शनाख्ट करता था उसको बदल कर R रेशू फेर को शनाख्ट कर रहा है और टैक्स X जो ने टैक्स के लिए था उसको बदल कर O पुराना टैक्स के लिए कर दिया गया है टोटल अमाउंट जो पहले 2,27,717 रोपाई था डिफॉल्ट के तोर पर 0 कर दिया गया है पेमेंट मेथड FP को बदल कर FPO पुरानी मोड आफ पेमेंट के साथ कर दिया गया है जो का कैश पेमेंट थी इक्विलेंट अमाउंट और BSR अपडेट की तजवीज दी जाती है TTK स्लैश T2 जो TST रिकॉर्ड नमबर दो को शनाख्ट करने के लिए स्लैश लगाने के बाद लेटर E जो एक्विलेंट अमाउंट को शनाख्ट करता है PKR जो पाकिस्ताने रुपेस एक साव बासथ हजार शार साव साथर एक और स्लैश लगाने के बाद K1 जो बैंक सेलिंग रेट को शनाख्ट कर रहा है 278.672 276.2 2 और एंटर प्रेस करें एक्विलेंट अमाउंट अब TST में अपडेट हो चुका है ओरिजिन और डेस्टिनेशन को अपडेट करना भी ज़रूरी है इसके लिए TTK स्लैश T2 का इस्तेमाल करें जो TST रिकॉर्ड नंबर दो को शनाख्ट करने के लिए स्लैश लगाने के बाद लेटर D जो ओरिजिन और डेस्टिनेशन को शनाख्ट करने के लिए KHI कराची आउटबाउंड ओरिजिन का थ्री लेटर कोड और एंटर प्रेस करें हमारा ओरिजिन और डेस्टिनेशन अब TST में अपडेट हो चुके है पैनल्टी फीज अमाउंट टैक्स और फैर का फग को TST में अपडेट करनी के लिए TTK स्लैश T2 का इस्तेमाल करें जो TST रिकॉर्ड नंबर दो को शनाख्ट करने के लिए स्लैश लगाने के बाद लेटर X जोने टैक्स को शनाख्ट करता है अमाउंट 41,000 जो पैनल्टी अमाउंट है और XP जो पैनल्टी फीज का कोड है स्लैश लगाने के बाद लेटर T जो टोटल अमाउंट को शनाख्ट करता है और टोटल अमाउंट 59,930 जो के पैनल्टी फीज अमाउंट 41,000 आथ साव नाउंवे और करे का फर्क का अमाउंट 17,040 का मजूमा है और एंटर्प्रेस करें पैनल्टी फीज और टोटल अमाउंट अब TST रिकोर्ड में अपडेट हो चुके हैं FP की लाइन नमबर 14 से कैंसल करने के लिए XE14 ट्रांजाक्शन का इस्तिमाल करें और एंटर्प्रेस करें कलेक्टिबल अमाउंट की फॉर्म आफ पेमेंट को अपडेट करने के लिए FPO का इस्तिमाल करें स्लैश लगाने के बाद कैश लिखें जो पुरानी फॉर्म आफ पेमेंट की शनाख्ट करेगा फिर प्लस साइन लीख कर स्लैश लगाने के बाद कैश जो हमारी कलेक्टिबल नए फॉर्म आफ पेमेंट की शनाख्ट करेगा स्लैश लगाने के बाद P.K.R. जो पाकिस्तानी रुपीज करनसी के लिए है साथ मैं अमाउंट अथवान हजार नाव साव ठीस लेकिन जो हमारी कलेक्टिबल अमाउंट है नए टिकेट रीशू करने के लिए और एंटरप्रेस करें हमारी पुरानी और नए फॉर्म आफ पेमेंट डूनू कम्याबी साइ लाइन नंबर चौड़ा P.N.R. में अपडेट हो गई है F.O. Original Issued in Exchange Information को अपडेट करने के लिए पहले Issued E-Ticket को P.N.R. से डिस्पले करें TWD Transaction का इस्तिमाल करें Slash लगाने के बाद Line की शनाक्त के लिए Letter L लिखें फिर P.N.R. से F.A. Element के लिए नंबर दूस लिखें और एंटरप्रेस करें अब Issued E-Ticket Details को Automatically Update करने के लिए F.O. Transaction इस्तिमाल करें फिर Asterisk Symbol लगाने के बाद Letter L लाइन को शनाक्त करने के लिए साथ ही नंबर दूस लिखें जो F.A. Element के लाइन नंबर P.N.R. में और एंटरप्रेस करें F.O. लाइन के आखिर पर ले जाएं अब करसर को E3 के पास ले जाएं स्लैश लगाने के बाद Letter S लिखें जो सेग्मेंट को शनाक्त करने के लिए फिर नंबर 4 और डैश फिर 5 जो Air Segment Numbers 4 और 5 P.N.R. से रीशू करने के लिए स्लैश लगाने के बाद Letter P लिखें जो पैसेंजर को शनाक्त करने के लिए साथ ही नंबर 1 जो पैसेंजर नंबर को शनाक्त करने के लिए और Enter Press करें F.O. एलेमेंट P.N.R. की लाइन नंबर चौड़ा पर अपडेट हो गया है Changes को P.N.R. में महफूज करना याद रखें ये तजवीजदी जाती है एक नया टिकेट जारी करने से पहले P.N.R. माइ असल जारी शूड़ा टिकेट को दिखाया जाए इसके लिए TWD ट्रांजाक्शन का इस्तिमाल करें Slash लगाने के बाद Letter L जो लाइन को शनाक्त करने के लिए साथ ही नंबर 11 लिखें Slash लगाने के बाद T.2 का इस्तिमाल करें जो T.S.T. record नंबर 2 को शनाक्त करने के लिए और Enter Press करें या फिर ये तजवीजदी जाती है एक टिकेट को जारी करते वक्त T.T.P. transaction का इस्तिमाल करते हुए segments और passengers को शनाक्त करें इसके लिए T.T.P. transaction का इस्तिमाल करें Slash लगाने के बाद Letter S जो segment को शनाक्त करने के लिए साथ ही नंबर 4 और Dash फिर 5 जो Air segment numbers 4 और 5 P.N.R. से रीशू करने के लिए Slash लगाने के बाद Letter P लिखें जो passenger को शनाक्त करने के लिए साथ ही नंबर 1 जो passenger नंबर को शनाक्त करने के लिए और Enterprise करें Processing के बाद OKE ticket message जो तस्दीक करेगा T.T. कम्याबी से जरी हो चुका है नाया F.A. line number 12 पर P.N.R. मैं generate हो गया है जो लंडन से कराची के segment numbers 4 और 5 के लिए है नए जरी शुदाई ticket record की तफसीला देखने के लिए TWD transaction का इस्तिमाल करें Slash लगाने के बाद Line की शनाक्त के लिए letter L लिखें फिर P.N.R. से F.A. element के लिए number 12 लिखें और Enterprise करें यने ticket details है देखने का शुक्रिया मजीद मलूमती वीडियोस के लिए like शेर और सब्सक्राइब करना न भूलिएगा